हम लोग पॉलीमर पढ़ रहे थे। पॉलीमर में polythene के बारे में अब जानेंगे कि polythene कैसे बनता है। तो polythene में थीन जो है, पॉली मतलब बहुत सारे और ये थीन मतलब एथीन होता है। जब बहुत सारे एथीन पॉलीमराइज्ड होते हैं, बहुत सारे एथीन मिलते हैं, तब जाके polythene का निर्माण होता है या polythene बनते हैं। एथीन जिसको C H two double bond C H two बोलते हैं। जब ये बहुत सारे एथीन मिलते हैं, बहुत सारे एथीन मिल जाते हैं, तब ये पॉलीमराइज्ड होकर हमारा क्या बन जाता है, polythene बन जाता है। यानी इस प्रकार से, इस प्रकार से polythene बनता है। बहुत सारे एथीन जब मिलते हैं तो पॉलीमराइज्ड होके polythene बनते हैं। इसके बाद polythene के बाद हम लोग देखते हैं nylon six six. Nylon six six कैसे बनता है? nylon six six बनाने के लिए nylon सिक्स सिक्स जो बनता है वो nylon six six, nylon six six hexamethylene diamine और जब एडिपिक एसिड को जब मिक्स किया जाता है, दोनों को जब मिलाया जाता है, उन दोनों को मिलाने पे एक मोनोमर तैयार किया जाता है और उस मोनोमर को पॉलीमराइज करके nylon सिक्स सिक्स मिलता है। nylon सिक्स सिक्स में क्या होता है, कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन का ये एग्जाम्पल है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, एच टू ओ मॉलिक्यूल जो है बाहर निकलते हैं, इसलिए ये कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन होता है यहाँ पे। और इसमें ये क्या होता है, और इसके साथ साथ ये को पॉलीमर भी है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, एक से अधिक यूनिट जो है आपस में जुड़कर, दो यूनिट आपस में जुड़कर एक मोनोमर तैयार कर रहे होते हैं। तो nylon सिक्स सिक्स बनता कैसे, हेक्सामिथिलीन डाइएमीन। और nylon सिक्स सिक्स नाम इसलिए दिया गया क्योंकि इसमें कार्बन छह और छह होते हैं। तो हेक्सामिथिलीन डाइएमीन को देखते हैं, N H two C H two, ये सिक्स और ये हो गया N H two. H two को यहाँ पे थोड़ा सा इस तरीके से समझाने के लिए लिख दे रहे हैं एन एच टू। और जब इनका रिएक्शन हम कराते हैं एडिपिक एसिड, एडिपिक एसिड यानी सी एच टू फोर और यहाँ पे C O O H, C O O H, इधर भी सी ओ ओ एच जुड़े हुए होते हैं, ठीक है। अब जब इनको, जब इनको, जब इनको मिलाया जाता है तो यहाँ से क्या होता है, ये hydrogen molecule, hydrogen, H two O molecule जो है बाहर निकल जाते हैं, यानी एच टू ओ बाहर निकल जाता है।
ठीक है, ये एच टू ओ बाहर निकल जाता है। और यहाँ पर फिर ये क्या होता है, इसका भी ऑक्सीजन और हाइड्रोजन यहाँ पे ओ OH जो जुड़ा हुआ है वो यहाँ के हाइड्रोजन से मिक्स होके ये भी बाहर निकल जाते हैं। तो इनको जब रिएक्शन कराया जाता है तो हम लोगों के पास जो बचता है वो है N H two C H two का सिक्स, और ये इधर बच जाएगा, यहाँ पे एन एच बच जाएगा और इधर बच जाएगा सी डबल बॉन्ड। ये तो hydro, hydrogen oxygen H two O के रूप में बाहर निकल चुका है और ये हो जाएगा सी एच टू फोर और यहाँ पे हो जाएंगे सी डबल बॉन्ड ओ। और ये जो ये एक मोनोमर तैयार कर लिया जाता है। और इनके जब बहुत सारे यूनिट को, इनके जब बहुत सारे यूनिट को तैयार, इनको आपस में जोड़ा जाता है, पॉलीमराइज्ड किया जाता है, तब यहाँ पे हम लोगों को nylon 6 6 मिलता है। ये एक nylon 6 6 का मोनोमर तैयार हुआ, उसके बाद इनका पॉलीमराइज्ड करके nylon 6 6 मिलता है। ये nylon 6 6 कैसे बना? हेक्सामेथिलीन डाइएमीन को एडिपिक एसिड के साथ जब रिएक्ट कराया गया तो यहाँ पे क्या होता है कि ये हाइड्रो एच टू ओ बाहर निकल जाता है, ये एच टू ओ यहाँ पे बाहर निकल जाता है, बाकी जो बच जाते हैं इनको पॉलीमराइज्ड करके हम लोगों को nylon 6 6 मिलता है। इसके बाद तीसरा हम लोग देखते हैं bakelite. bakelite कैसे मिलता है? bakelite मिलता है फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड से। bakelite, bakelite, bakelite में क्या होता है, फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड का जब रिएक्शन कराया जाता है तो वहाँ पे हम लोगों को एक क्रॉस लिंक चैन मिलता है और cross link chain of bakelite का मिलता है। होता क्या है यहाँ पे कि जब फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड को जब रिएक्शन कराया जाता है तो वहाँ पर हम लोगों को दो प्रकार के यूनिट मिलते हैं, ऑर्थो और पैरा पोजीशन वाले। और ऑर्थो और पैरा पोजीशन वाले को जब रिएक्ट कराया जाता है, पॉलीमराइज कराया जाता है, तो वहाँ पर से हम लोगों को जो लिंक मिलता है, क्रॉस लिंक चैन वो ही बोलते हैं bakelite का, उसके द्वारा हम लोगों को bakelite मिलता है। तो फिनॉल कैसा होता है? फिनॉल इस तरीके का, bakelite इस तरह से होता है। अब दोनों को जब रिएक्ट कराया जाता है तो यहाँ पे क्या होता है कि ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन जो है मोर इलेक्ट्रो निगेटिव एलिमेंट होते हैं। इस कारण क्या होता है कि ये जो है, ये जो है कार्बन से कुछ इलेक्ट्रॉन जो अपनी तरफ खींच लेते हैं, जिसके कारण इस कार्बन के पास इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाती है। और ये फिनॉल क्या होता है, इलेक्ट्रॉन डोनर होता है। यहाँ पे ये क्या होता है, इलेक्ट्रॉन देता, देने, देता है। इस कारण से ये क्या होता है, ये कार्बन जो है सी एच टू के साथ, इसके साथ आपस में जुड़ जाते हैं। जब यहाँ पे सी एच टू जुड़ जाते हैं, उसके बाद यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ पर जो हाइड्रोजन, जो हाइड्रोजन तो सा, सारे जगह मिले हुए हैं, उसके बाद ये हाइड्रोजन क्या होता है वो भी ऑक्सीजन के साथ जुड़ के यहाँ पे C H two O H बना लेते हैं।
तो ये बनता है इस तरीके से ऑर्थो और पैरा पोजीशन वाले। इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, ये इससे इलेक्ट्रॉन लेता है। अब यहाँ पे क्या है, ये फिनॉल इलेक्ट्रॉन डोनर है तो ये सी एच टू जो है इसके साथ जुड़ जाते हैं, जुड़ जाते हैं, ठीक है, जुड़ गए। यहाँ पे ओ OH। अब इसके चारों साइड जो है यहाँ पे जो है पाँच बॉन्ड बन जाते हैं, जो कि पॉसिबल नहीं है, तो एक बॉन्ड को टूटना पड़ता है। और उसके बाद क्या होता है कि यहाँ पे जो हर सारे जगह पे जो हाइड्रोजन जो मिले, हाइड्रोजन जो अवेलेबल रहते हैं वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके ओ OH बना लेते हैं, ठीक है। तो ये हो गया ऑर्थो पोजीशन वाले। इसी तरीके से हम लोगों को पैरा पोजीशन वाले भी मिलते हैं। पैरा पोजीशन में ये क्या हो जाएगा, ये नीचे की ओर सेम प्रोसेस होता है, बस ये नीचे की ओर आ जाएँगे, C S two C S two और यहाँ पे ओ एच और ये ओ एच यहाँ पे ही रहेगा, ठीक है। जब फिनॉल को फॉर्मल्डिहाइड से रिएक्शन कराया जाता है तो ऑर्थो पोजीशन वाले और पैरा पोजीशन वाले हाइड्रोक्सी बेंजिल अल्कोहल मिलते हैं। इनको इसको ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजिल अल्कोहल और इसको पैरा पोजीशन वाले हाइड्रोक्सी बेंजिल अल्कोहल बोलते हैं, ठीक है। जब इनको जो है ये दोनों तो हम लोगों को मिल गए, इनके जब एन एन यूनिट को लिया जाता है, बहुत सारे यूनिट को लिया जाता है इस तरीके से, इस तरीके से या इस रिएक्शन के द्वारा जब बहुत सारे यूनिट को लिया जाता है तब एक क्रॉस लिंक चैन बनता है। अब वो क्रॉस लिंक चैन कैसे बनता है दिखाते हैं। पहले ऑर्थो पोजीशन वाले यहाँ पे बहुत सारे रहते हैं फिनॉल, मतलब benzyl alcohol, hydroxy benzyl alcohol या ऑर्थो पोजीशन वाले बेंजिल अल्कोहल, लेकिन यहाँ पे तीन ही लेके दिखा रहे हैं, बाकी रिएक्शन चलते रहता है। ऑर्थो पोजीशन और पैरा पोजीशन वाले हाइड्रोक्सी बेंजिल अल्कोहल को जब पॉलीमराइज्ड किया जाता है तो एक चैन मिलता है, वो चैन को दिखा रहे हैं। ऑर्थो पोजीशन पे ले रहे हैं, ऑर्थो पोजीशन पे ये क्या होगा, सी एच टू, यहाँ पे ओ एच रहेगा, ये ओ एच, ये ओ एच, ये ओ एच, और यहाँ पे क्या होगा, सब में C H two O H, यहाँ पे C H two O H, O H यहाँ पे रहता है। और यहाँ पे क्या होता है, सारे के पास हाइड्रोजन है, यहाँ पे क्या होता है हाइड्रोजन रहता है, तो ये हाइड्रोजन ओ एच के साथ जुड़कर एच टू ओ बना लेते हैं और एच टू ओ बनकर ये यहाँ पर से निकल जाते हैं, एच टू ओ बनकर ये यहाँ से निकल जाते हैं और इस तरह का बॉन्ड बन जाता है।
इस तरीके से। तो सारे में वही रिएक्शन होता है, तो जिसके कारण ये वहाँ से निकल जाते हैं और यहाँ पे सिंपली इस तरीके से रहने देते हैं। फोर्थ लेंगे तो फोर्थ के साथ भी ऐड कर दे, ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे C H two, C H two के द्वारा ये बॉन्ड बन के जुड़ जाते हैं। एच टू ओ जो है मॉलिक्यूल जो है बाहर निकल जाते हैं। उसके बाद ये तो हुआ ऑर्थो पोजीशन वाले, अब पैरा पोजीशन वाले देख लेते हैं। तीन तीन का एग्जाम्पल लिए हैं, इसमें होते बहुत सारे हैं बट दिखाने के लिए सिर्फ तीन तीन का लिए हैं। यहाँ पे ओ एच नीचे दे देते हैं और यहाँ पे कौन होंगे, सी एच टू होंगे और ओ एच होंगे। यहाँ पे भी वही होगा, C H two O H होंगे, यहाँ पे भी C H two O H होंगे। और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा, हाइड्रोजन होगा, हाइड्रोजन होगा जो कि एच टू ओ बन के ये हाइड्रोजन ओ एच के साथ मिलकर एच टू ओ बन जाएगा और एच टू ओ बन के बाहर निकल जाता है, ये जो कि ये डायरेक्ट जो है सी एच टू बॉन्ड के द्वारा ये आपस में जुड़ जाते हैं। यानी यहाँ से भी एच टू ओ बाहर निकल जाएँगे, सी एच टू बॉन्ड बन के आपस में जुड़ जाएँगे, ये भी यहाँ से ओ एच बाहर एच टू ओ के रूप में बाहर निकल जाएँगे और सी एच टू बॉन्ड बनकर जुड़ जाएँगे। तो इस तरीके से ये एक चैन मिलता है, इसको जो बोलते हैं क्रॉस लिंक bakelite पॉलीमर या cross link, cross link chain भी बोल सकते हैं। किसका, ये होता है bakelite का। तो इस तरीके से bakelite मिलता है। और bakelite का अगर दी यूज देखें तो इसका यूज जो है, bakelite का यूज जो है ग्लू बनाने के रूप में होता है। ग्लू मतलब कह सकते हैं कि अगर दी कोई लकड़ी है उसको जोड़ने के लिए जो गोंद का यूज किया जाता है उसके रूप में होता है। फिर कंघा बनाने के लिए होता है और इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स में होता है, इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स में होता है और नॉन स्टिक कुकवेयर्स में भी इसका इस्तेमाल होता है और लेमिनेटेड टेबल टैप में भी इसका इस्तेमाल होता है, फाउंटेन पेन बनाने में इसका इस्तेमाल होता है। तो ये था bakelite बनाने का। bakelite कैसे बना, फॉर्मेल्डिहाइड और फिनॉल को जब आपस में रिएक्ट कराया गया तो वहां पर से हम लोगों को दो यूनिट मिला था, एक ऑर्थो पोजीशन वाले और दूसरा पैरा पोजीशन वाले, और उन दोनों को पॉलीमराइज करके हम लोगों को bakelite मिला था। polythene कैसे मिला था, इथीन के पॉलीमराइज के द्वारा। उसके बाद आपका nylon 6 6 था। nylon 6 6 कैसे बना था, हेक्सामिथिलीन डाई एमीन को जब, हेक्सामिथिलीन डाई एमीन को जब एडिपिक एसिड के साथ रिएक्ट कराया गया था तो nylon 6 6 मिला था और उसमें कार्बन 6 और 6 रहते, इस कारण से उसका नाम nylon 6 6 रखा गया है।